Hello guys, welcome to English education. Students, आज हम पढ़ने वाले हैं class 9th economics से सेकंड chapter जिसका नाम है people as Resources के शॉर्ट क्वेश्चन आंसर। और इससे पहले हम वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आंसर को कंप्लीट कर चुके हैं और chapter को रीड कर चुके हैं। और इसी तरह से हम सभी chapter के क्वेश्चन आंसर पूरा डिटेल में पढ़ते हैं। टेंथ class, नाइन्थ क्लास और इंग्लिश के सभी क्लासेस के नाइन टू ट्वेल्थ सभी टॉपिक हम यहाँ पर क्लियर करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, what are economic activities, explain. तो देखिए इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ क्या हैं, यानी कि आर्थिक गतिविधियाँ क्या हैं, उन्हें हमें एक्सप्लेन करना है। All the activities which contribute to the flow of goods and service in the economy are called economic activities. तो देखिए अगर सिंपली हम साधारण सी भाषा में कहें तो वो सभी गतिविधियाँ जिनसे क्या होता है, गुड्स और सर्विस का फ्लो होता है, ठीक है, वो सभी एक्टिविटीज़ इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कहलाती हैं। These activities add value to the nation income. तो देखिए इससे क्या होता है, ये जो एक्टिविटीज़ होती हैं यानी कि जो हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती हैं वो राष्ट्रीय आय में मूल्य को जोड़ती हैं। तो देखिए इकोनॉमिक इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के दो पार्ट होते हैं, एक होता है मार्केट एक्टिविटी और एक होता है नॉन मार्केट एक्टिविटी। जानते हैं हम, market activities involves remuneration to anyone who performs activity perform for pay or profit. तो देखिए अगर हम कोई भी इकोनॉमिक एक्टिविटी करते हैं तो वो किस लिए करते हैं, कुछ प्रॉफिट या पे को गेन करने के लिए, इसीलिए तो परफॉर्म करते हैं। तो देखिए वही सभी एक्टिविटीज़ इकोनॉमिक एक्टिविटी में आती हैं। These include production of good. इनमें कौन कौन सी एक्टिविटी इंक्लूड होती हैं, प्रोडक्शन ऑफ गुड यानी कि किसी भी सामान का बनाना, सर्विस भी इसमें इंक्लूड है, चाहे वो गवर्नमेंट सर्विस ही क्यों ना हो। Non marketing non market activities are the production for self consumption. तो देखिए जो हमारी नॉन मार्केट एक्टिविटी है वो क्या है, वो हम वो हम पैसा कमाने के लिए नहीं, आर्थिक एक्टिविटी जो है हमारी नॉन मार्केट एक्टिविटी ऐसी एक्टिविटी होती है जो हम सेल्फ कंजप्शन के लिए करते हैं। These can be consumption and processing of primary product. और ये कंजप्शन होता क्या है, ये प्रोसेस होता क्या है, इसमें सभी प्राइमरी प्रोडक्ट ऐड होते हैं। And on and on account production of fix asset, यानी कि कुछ फिक्स एसेट होती हैं, जो प्रॉपर्टी या जो हम इनकम कमाते हैं वो फिक्स होती है, कम अमाउंट में ही होती हैं और प्राइमरी प्रोडक्ट ही हम यहाँ पर यूज़ करते हैं या बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the purpose of Sarva Shiksha Abhiyan, what are its goal. तो देखिए सर्व शिक्षा अभियान क्या है और इसके गोल्स क्या है, यानी कि ये क्यों बनाया गया, क्यों चलाया गया। तो देखिए, its basic aim is provide elementary education to the all to all children of the age group six to fourteen. तो देखिए जो हमारा सर्व शिक्षा अभियान है ये चलाया गया जिससे कि सबको एलिमेंट्री यानी कि प्राइमरी एजुकेशन मिल सके, जितने भी छः साल से चौदह साल की उम्र के बच्चे हैं। Additionally it is an effort to universalize elementary education by community ownership of school system. तो देखिए इसी के साथ साथ क्या हुआ, ये जो स्कूल प्रणाली है ये सामुदायिक स्वामित्व द्वारा सार्वभौमिक प्रारंभिक शिक्षा प्रदान करने का इससे प्रयास किया गया कि सभी को कम्युनिटी में या मतलब अपने स्तर पर हर किसी को शिक्षा प्रदान की जा सके। It is started in response to the demand for the quality basis education all over the country. पूरे कंट्री में इसे चलाया गया जिससे कि जो शिक्षा बेसिक एजुकेशन जो दी जा रही है उसमें गुणवत्ता हो। The S S A programme, तो एस एस ए प्रोग्राम मतलब सर्व शिक्षा अभियान, is also an attempt to provide an opportunity for improving human capability of all children through provision of community on quality education in a mission mode. तो देखिए इसे मिशन की तरह लागू किया गया और जो ये एस एस ए प्रोग्राम है ये क्यों चलाया गया, जिससे कि सभी को मौका मिल सके और जो उनकी कैपेबिलिटी है उसे इन्हांस किया जा सके, जो बच्चे हैं उनके अंदर कैपेबिलिटी लाई जा सके और जो क्वालिटी है एजुकेशन की उसे इम्प्रूव किया जा सके। The mid day meal scheme is a part of to it to reduce the drop out rate of the children from school. तो देखिए पहले क्या हो रहा था कि कुछ बच्चे स्कूल को ड्रॉप आउट कर रहे थे, छोड़ रहे थे बीच में या कुछ नहीं जा रहे थे, तो इसको कम करने के लिए, ड्रॉप आउट रेट को कम करने के लिए क्या चलाया गया, मिड डे मील स्कीम चलाई गई। क्योंकि जो गरीब लोग थे वो अपने बच्चों को स्कूल में नहीं भेज पा रहे थे, ऐसी कंडीशन में मिड डे मील जैसी स्कीम चलाई गई सरकार के द्वारा। Distinguish between the physical and human capital. तो देखिए ह्यूमन कैपिटल और फिजिकल कैपिटल में हमें यहाँ पर डिफरेंस बताना है कि इन दोनों के बीच क्या अंतर है। फिजिकल होती है भौतिक और ह्यूमन होती है मानव, यानी कि भौतिक पूंजी के बारे में और मानव पूंजी में हमें यहाँ पर डिफरेंस बताना है। तो सबसे पहले बात करते हैं फिजिकल कैपिटल की। Physical capital includes a variety of inputs required at all stages of the production activity. तो देखिए प्रोडक्शन एक्टिविटी में हर एक स्टेज पर हमें कुछ ना कुछ इनपुट की ज़रूरत होती है, बहुत सारे इनपुट्स की ज़रूरत होती है। This includes fix capital, और वो क्या क्या चीज़ें होती हैं जिन इनपुट्स की ज़रूरत होती हैं। इसमें हमें फिक्स कैपिटल की ज़रूरत होती है in the form of machinery, यानी कि हमें मशीन की भी ज़रूरत होती है जब भी हम प्रोडक्शन का काम करते हैं। लैंड की ज़रूरत होती है, बिल्डिंग की ज़रूरत होती है और वर्किंग कैपिटल की भी ज़रूरत होती है, यानी कि काम करने वाले भी चाहिए होते हैं। In the form of raw material, cash in hand, और हमें कैश की भी ज़रूरत होती है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं हमारी फिजिकल कैपिटल। अब ह्यूमन कैपिटल की बात करते हैं। Human capital in contrast, human capital is the stock of competencies, knowledge, social and personality attributes. तो देखिए ह्यूमन कैपिटल क्या है, एक भंडार है ज्ञान का, समाज का और इंसान की पर्स के जो अपने व्यक्तित्व के गुण हैं, <clears throat> व्यक्ति के गुण हैं, तो ये होते हैं ह्यूमन कैपिटल। इंक्लूडिंग क्रिएटिविटी, इसमें क्रिएटिविटी भी होती है कि इंसान की, इन सबको हम ह्यूमन कैपिटल कहते हैं। Embodied the in the ability to perform labour labour so as produce income value. तो देखिए इन सभी चीज़ों को यूज़ करते हुए परफॉर्म करते हैं जिससे कि वो क्या प्रोड्यूस कर सके, इनकम वैल्यू को प्रोड्यूस कर सके। हेयर it refers to, तो देखिए इसका मतलब क्या है, it refers to the person performing the economic activity. वो पर्सन जो इकोनॉमिक एक्टिविटी करते हैं वो कौन होते हैं, जैसे लेबरर्स हैं, नॉलेजेबल पर्सन हैं and other involve in the activity, या दूसरे लोग हैं जो इस एक्टिविटी में इन्वॉल्व रहते हैं। तो देखिए इन्हें कहते हैं हम ह्यूमन कैपिटल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why are human employed a low paid work. तो देखिए ऐसा क्यों है कि जो वुमेन एम्प्लॉयड हैं उन्हें कम पैसे पर काम दिया जाता है। तो देखिए there is no denying that the fact that women are generally employed in a low paid work and they are paid low as compare to man. तो देखिए इससे मना नहीं किया जा सकता है कि जो वुमेन होती है उन्हें कम पैसा दिया जाता है काम के बदले, और वो कंपैरिजन अगर मैन से करें तो उसके कंपैरिजन में काफ़ी कम पैसे वुमेन को वर्क के लिए दिए जाते हैं। तो देखिए जानते हैं रीज़न क्या है। Education is one of the major determinants of the earning of any individual in the market. तो देखिए किसी भी पर्सन की अगर इंडिविजुअली बात करें मार्केट में अगर वो काम करता है तो वो डिपेंड करता है उसकी एजुकेशन पर। As majority of women have much education so they are paid less as compare to man. तो देखिए अगर जो हम वुमेन की एजुकेशन की बात करें तो वो अभी तो ऐसा नहीं है, बट पहले ऐसा था कि वुमेन जो है मैन के कंपैरिजन में कम पढ़ी लिखी होती है, कम स्किल्ड होती है, इसलिए उन्हें कम पैसों पर वर्क करने के लिए यानी कि उन्हें कम पे दी जाती है। It is also Pointed out that women can not do as much physical work as man can do. तो देखिए ये भी ध्यान देने वाली बात है कि it is also pointed out that women can not do as much physical work as man can do. तो देखिए ये भी ध्यान देने वाली बात है कि जो वुमेन है वो इतना फिजिकल वर्क नहीं कर सकती हैं जैसे कि man. So naturally they are paid less than man. तो इसलिए नेचुरली है कि उन्हें कम पे दी जाती है। Along with education skill is also an important determinants which affects the pay of the individuals. तो देखिए एजुकेशन स्किल भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो अफेक्ट करता है किसी भी किसी की भी एक इंसान की पे को। Women are generally unskilled, so they are employed in low paid job and paid less than man. तो देखिए जनरली बात क्या है कि जो वुमेन होती है वो अनस्किल्ड होती हैं और उन्हें मैन के कंपैरिजन में कम पे किया जाता है। Women are mostly attached with their home duties and they can not be as regular as man in their duties. They are employed in low paid work and paid less as compare to man. तो देखिए वुमेन क्या है, वुमेन जो है अपने घर की ड्यूटीज़ में, घर के कामों में बहुत ज़्यादा बिजी रहती हैं और वो इतना रेगुलर नहीं हो पाती हैं जैसे कि मैन अपने वर्क में रेगुलर होते हैं, अपनी ड्यूटीज़ पर वो इतना रेगुलरिटी नहीं कर पाती हैं। तो इसके लिए उनकी जो पे होती है वो मैन के कंपैरिजन में लो होती है। Why do educated person invest more heavily on their children's education? Give three reason. तो देखिए इसमें तो कोई बात ही नहीं है सोचने की कि जो एजुकेटेड पेरेंट्स होते हैं वो अपने बच्चों के ऊपर ज़्यादा इन्वेस्ट करते हैं। यहाँ पर रीज़न भी बताने हैं, देखते हैं। A child to with invest made on his or her education can yield a higher return in future in the form of higher earning and greater contribution to society. तो देखिए जो एजुकेटेड लोग होते हैं वो जानते हैं कि अगर वो अपने बच्चों की एजुकेशन पर ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे तो आने वाले टाइम में क्या होगा, फ्यूचर में क्या होगा कि वो जो है उससे ज़्यादा ही कमा कर देंगे और वो जो है ग्रेटर कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं सोसाइटी के लिए। Educated parents realise the importance of education. तो देखिए जो एजुकेटेड पेरेंट्स होते हैं वो जानते हैं कि क्या इम्पोर्टेंस होती है एजुकेशन की। They are conscious of proper nutrition and hygiene. तो देखिए वो जो है जानते हैं कि किस तरह से बच्चों को न्यूट्रिशन देना है और किस तरह से उनके हाइजीन का ध्यान रखना है। What is disguised unemployment? Explain with the help of an example. हमें डिसगस्ट एम्प्लॉयमेंट का बत, के बारे में बताना है कि वो क्या है और हमें यहाँ पर एग्जाम्पल देकर उसे समझाना है। It is a situation in which more worker are working in an activity than required. तो देखिए एक ऐसी सिचुएशन होती है, एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें ज़्यादा वर्कर काम करते हैं, जितने की ज़रूरत होती है उससे ज़्यादा वर्कर काम करते हैं। The people who are actually engage in such an activity appear to be employed. तो देखिए इस तरह की सिचुएशन में होता क्या है कि लोग जो एंगेज दिखाई देते हैं, एम्प्लॉयड दिखाई देते हैं, but are not fully employed, लेकिन वो पूरी तरह से एम्प्लॉयड नहीं होते हैं। For example, if for the cultivation of one hectare land ten workers are required, but instead of ten workers fifteen worker are working. तो देखिए कहा जा रहा है, सपोज करो कि आपके पास एक हेक्टेयर लैंड है, उसमें दस वर्कर्स की ज़रूरत होती है, लेकिन दस वर्कर की बजाय यहाँ पर फिफ्टीन वर्कर्स जो हैं लगे हुए हैं। इन this case, इस केस में five workers are disguised unemployment. तो देखिए डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट है, इस तरह से जो पांच वर्कर हैं कि दस की ही ज़रूरत थी लेकिन पंद्रह लगे हुए हैं। In such case even if the surplus worker are removed the production does not suffer. तो देखिए इस तरह से क्या होता है कि इस केस में कि भले ही क्या हुआ है, हो गया है कि वर्कर ज़्यादा लगे हुए हैं, are removed the production does not suffer, मतलब अगर उन्हें हटा भी दिया जाए तो ऐसा नहीं है कि प्रोडक्शन पर कोई फ़र्क पड़ने वाला है। तो देखिए इस तरह के अनएम्प्लॉयमेंट को डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं। What are the objective of the tenth five year plan with the reference to education. तो देखिए एजुकेशन को देखते हुए हमें बताना है एजुकेशन के, के संदर्भ में कि जो हमारी दस दसवीं पंचवर्षीय योजना है उसका क्या प्लान है, ठीक है, क्या मोटिव है। The tenth five year plan endeavoured endeavoured to increase the enrollment in higher education of the eight to twenty-three age group from the percentage six percent to nine percent by the end of the plan period. तो देखिए इसमें सबसे पहले प्लान किया गया कि प्लान पीरियड के एंड तक हमें क्या करना है, जो हायर एजुकेशन का इनरोलमेंट है यानी कि जो स्टूडेंट की संख्या है उसको बढ़ाना है जो अट्ठाईस से तेईस साल के बीच के एज ग्रुप में है, तो वो क्या करना है, सिक्स परसेंट से नाइन परसेंट करना है जब तक कि ये ख़त्म होने वाली हो। The the strategy focus on increasing access quality, adoption of states specific curriculum modification, vocationalization and network on the use of information technology. तो देखिए यहाँ पर बहुत सारी चीज़ों को फोकस किया गया, क्वालिटी को फोकस किया गया, पाठ्यक्रम को लेकर फोकस किया गया और वोकेशनलाइजेशन किया गया कि किस तरह से जो सिलेबस है, पाठ्यक्रम है, उसे किस तरह से चूज़ करना है, और इसमें I T की भी कुछ कुछ यूज़ किया गया। तो इस तरह से कुछ मॉडिफिकेशन यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। The plan also focus on the distant education. ये जो प्लान है ये डिस्टेंट एजुकेशन को भी फोकस करता है। Conver convergence of formal, non formal, distant and I T education institution. तो देखिए I T education institution को भी उसने फोकस किया, जो औपचारिक अनौपचारिक जो एजुकेशन है उसे लेकर भी बहुत ज़्यादा फोकस किया गया, ध्यान दिया गया कि किस तरह से इसमें सुधार किया जाना चाहिए, किस तरह से जो स्टूडेंट है उनके इनरोलमेंट को बढ़ाया जा सकता है। Explain the employment scenario in the three sector. तो देखिए जो हमारे तीन सेक्टर हैं, primary, secondary and tertiary sector, इसमें हमें एम्प्लॉयमेंट के सिनेरियो को बताना है। देखिए agriculture is the most labour absorbing sector of the economy. जो एग्रीकल्चर उसमें सबसे ज़्यादा लेबर की ज़रूरत होती है, but it is facing disguised unemployment. लेकिन यहाँ पर हमें डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट को बहुत ज़्यादा फेस करना पड़ता है। It does not have any capacity to absorb more worker. अब बिल्कुल भी इसकी कैपेसिटी नहीं है कि इसमें और ज़्यादा वर्कर्स को लगाया जा सके। So surplus worker are moving to the secondary and tertiary sector. इसलिए जो सरप्लस यानी कि ज़्यादा वर्कर हैं, जो एक्स्ट्रा वर्कर हैं, वो किस तरफ मूव कर रहे हैं, सेकेंडरी और टर्सरी सेक्टर की तरफ मूव कर रहे हैं। Secondary sector small scale manufacture manufacturing is also labour absorbing industry. तो देखिए सेकेंड सेक्टर सेक्टर में भी बहुत सारे जो लोग हैं वो उन्हें काम मिल जाता है। Cottage industry should also be set up in rural areas. Rural areas में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कॉटेज इंडस्ट्रीज़ को ओपन करने की। टर्सरी सेक्टर की बात करते हैं। Tertiary sector is the most important sector which can help in removing the unemployment problem. तो देखिए जो हमारा टर्सरी सेक्टर है वो बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर है और इसमें इससे अनएम्प्लॉयमेंट की जो प्रॉब्लम है उसे रिमूव किया जा सकता है। Various new service like biotechnology, information technology etcetera are also appear. मतलब आज के टाइम में अगर बात करें तो जैसे बायोटेक्नोलॉजी है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, ये बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिल रही हैं। Distinguish between the market and non market activity. हम यहाँ पर डिफरेंस देखेंगे मार्केट और नॉन मार्केट एक्टिविटी में। Market, these involves remuneration, they are performed for pay और प्रॉफिट। जैसा कि हमने पढ़ा था ऊपर कि जो हमारी मार्केट एक्टिविटी है वो हम किस लिए करते हैं, पे के लिए और प्रॉफिट के लिए करते हैं। जबकि जो हमारी नॉन मार्केट एक्टिविटी है वो हम परफॉर्म करते हैं सेल्फ कंजप्शन के लिए, अपने खुद के लिए हम यूज़ करते हैं। Teacher teaching in a school, a worker working in a mine and man working in a bank etcetera are some example of market activity. यहाँ पर मार्केट एक्टिविटी के कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं, जैसे टीचर स्कूल में पढ़ाते हैं तो किस लिए, प्रॉफिट के लिए कमा पढ़ाते हैं। वर्कर माइन में काम करते हैं तो प्रॉफिट के लिए करते हैं। तो देखिए यहाँ पर बताया गया है subsistence farming, processing of primary products are non marketing activity. तो देखिए यहाँ पर जो सब्सिस्टेंस फार्मिंग है वो क्या है, नॉन मार्केट एक्टिविटी है। प्रोसेसिंग ऑफ प्राइमरी प्रोडक्ट्स, जैसे हम अपने घर में नॉर्मली एक एग्जांपल ले लेते हैं, गाय भैंस रखते हैं, मुर्गी पालन करते हैं, वो छोटी हम बड़े पैमाने पर नहीं छोटे पैमाने पर करते हैं, तो ये हो जाते हैं हमारे नॉन मार्केट एक्टिविटी में। ठीक है।
What are the role of education in human capital formation? तो देखिए ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन में एजुकेशन का क्या रोल है। आज के टाइम की अगर हम बात करें तो एजुकेशन is most important, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर बताया गया है education has a vital role to play in human capital. Human capital में एजुकेशन का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। देखते हैं, it helps a man to make all all round development. तो देखिए अगर एक इंसान एजुकेटेड है तो वो हर तरह से अपना विकास कर सकता है। It enables him to become a skilled skilled worker and to get a higher pay than any illiterate workers. तो देखिए एक अनपढ़ इंसान है और एक स्किल्ड है, तो आपको क्या लगता है जो स्किल्ड है वो ज़्यादा इनकम उसकी होगी, जो अनपढ़ है उसकी इनकम काफ़ी कम होगी। Education enable a man to be away from bad habits like drinking, gambling. तो देखिए जो एजुकेशन है उसकी वजह से लोग जो हैं बुरी हैबिट्स को नहीं सीखते हैं, जैसे कि ड्रिंकिंग करना, जुआ खेलना, which ruin his physical as well as mental health. तो देखिए ऐसी चीज़ें जो ड्रिंकिंग है, ग्लैम गैम्बलिंग है, ये इंसान की फिजिकल और मेंटल हेल्थ दोनों को ही बर्बाद कर देते हैं। Education is essential because it enable a man to follow the welfare family norms and not to enlarge his family and to lead a life of an animal. तो देखिए यहाँ पर अगर इंसान एजुकेटेड है तो उसे अपनी फैमिली के वेलफेयर के बारे में नॉर्मली पता होता है। तो देखिए वो क्या करते हैं, फैमिली को बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ाते हैं, एक एनिमल की तरह जीवन नहीं जीते हैं। Education helps a man to acquire good habits and to be good citizen of the country. तो देखिए एजुकेटेड पर्सन क्या होते हैं, अच्छी आदतों को अपनाते हैं और एक अच्छे सिटीज़न बनते हैं किसी भी कंट्री के। Educated person are are found to invest more on the education of their children. जो एजुकेटेड पेरेंट्स होते हैं वो क्या करते हैं, अपने बच्चों की एजुकेशन पर ज़्यादा इन्वेस्ट करते हैं। They are also conscious of proper nutrition and hygiene. उन्हें अच्छी हाइजीन और न्यूट्रिशन के बारे में भी जानकारी होती है। Education open new horizon for a children, provides new aspiration and develop value of a life in far better better way. तो देखिए जो एजुकेशन है उससे क्या होता है, जो बच्चे होते हैं उन्हें नई एस्पिरेशन मिलती है, नए रास्ते मिलते हैं और वो क्या करते हैं, अपने जीवन को अच्छे से डेवलप कर सकते हैं, अच्छे रास्ते ढूंढते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, employment structure is characterized by self employment in the primary sector, explain this statement. तो देखिए रोजगार संरचना प्राथमिक क्षेत्रों में स्वरोजगार है, इस स्टेटमेंट को हमें एक्सप्लेन करना है। This statement refers to the agriculture sector. ये जो स्टेटमेंट है ये एग्रीकल्चर सेक्टर को रेफर करता है। Where most of the people are small farmers, यहाँ पर जो बहुत सारे लोग हैं वो छोटे छोटे किसान होते हैं। With with land holding of less than two hectares, उनके पास जो ज़मीन होती है वो दो हेक्टेयर से भी कम होती है। They are self employed because The whole family work on the land. तो देखिए वो सेल्फ एम्प्लॉयड होते हैं क्योंकि पूरा परिवार उसी पर काम करता है। Though not all really needed, हालांकि इन सभी की ज़रूरत नहीं है। The entire family share what has been produce. तो देखिए जो भी प्रोड्यूस किया जाता है वो पूरी फैमिली में बट जाता है। This concept of sharing of work in the field and sharing the produce raised reduce the hardship on unemployment in the rural areas. तो देखिए जो हमारे रूरल एरिया में है इसकी वजह से क्या होता है, बेरोजगारी की कठिनाई काफ़ी कम हो जाती है, क्योंकि वो क्या करते हैं, जितना भी पैदा होता है उसे ही आपस में शेयर कर लेते हैं। नेक्स्ट एंड अपना लास्ट क्वेश्चन हम यहाँ पर देखते हैं, डिफाइन अनएम्प्लॉयमेंट। अनएम्प्लॉयमेंट को हमें डिफाइन करना है। What are the major type of unemployment prevailing in India. तो देखिए कौन कौन से टाइप के अनएम्प्लॉयमेंट इंडिया में देखने के लिए मिलते हैं। सबसे पहले अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है वो जानते हैं, बेरोजगारी होता है। Unemployment is a situation in which person is willing to work at the prevailing wages but does not find any gainful work. तो देखिए अनएम्प्लॉयमेंट एक ऐसी स्थिति है जिसमें इंसान की इच्छा तो है काम करने की, ठीक है, किसी भी वेज पे वो अप, मतलब चाहता है कि उसे उसके बदले में पैसे मिले और वो काम करे, लेकिन वो ऐसा गेनफुल वर्क उसे नहीं मिल पाता है, इसे हम अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं। तो देखिए यहाँ पर चार टाइप के अनएम्प्लॉयमेंट दिए गए हैं, डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट, सीजनल, स्ट्रक्चरल और टेक्निकल अनएम्प्लॉयमेंट। ये सारे हम chapter में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पर आपका chapter होता है कंप्लीट। I hope सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। वीडियो अच्छी लगी है एक लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करें। और हम हर एक टॉपिक को काफ़ी डिटेल में पढ़ते हैं, सभी से रिलेटेड हम क्वेश्चन आंसर को काफ़ी डिटेल में पढ़ते हैं। और आने वाली वीडियो में हम पढ़ेंगे लॉन्ग क्वेश्चन आंसर। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.